Hello everyone, welcome to the PCMB digital Gurukul channel. इस वीडियो में हम class 8 की गणित की worksheet नंबर 24 को करेंगे, जिसकी तिथि है 17 December 2020 और टाइटल है घन और घनमूल। इसी वर्कशीट का इंग्लिश वर्जन भी हमारे जो है वर्कशीट जो चैनल है PCMB digital Gurukul channel, उस यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है इंग्लिश मीडियम। आप इंग्लिश मीडियम चेक करना चाहें तो वो भी आप देख सकते हैं। और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, ताकि जो भी वर्कशीट हम अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप कोई भी वर्कशीट मिस ना करें, यानी आपकी कोई भी वर्कशीट ना छूटे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी इस वर्कशीट को। तो हम पढ़ेंगे घन और घनमूल के बारे में। हमने जो थ्री डी शेप्स के बारे में जो है द्विविमीय जो हमारी शेप्स थी उनके बारे में हम पढ़ चुके हैं। अब आगे देखते हैं। प्यारे बच्चों, हम घन और घनाकार ठोस आकृतियों के बारे में जानते हैं। तो घन वो होता है जिसकी सारी साइड्स जो है भुजाएं जो है बराबर होती हैं। घनाभाकार क्या होते हैं, तीनों जो साइड्स होती हैं भुजाएं होती हैं वो आपस में 90 डिग्री का कोण बनाती हैं। जिस प्रकार वर्ग आयत जैसी द्विविमीय आकृतियों की लंबाई तथा चौड़ाई होती है, तो हमने पहले वाली वर्कशीट में पढ़ा था जो टू डी हमारी शेप्स होती हैं, टू डी आकृतियाँ होती हैं, द्विविमीय आकृति होती हैं, उसमें लंबाई और चौड़ाई सिर्फ दो ही जो है हमारी क्या होती है मेजरमेंट के लिए होती हैं। उसी प्रकार घन तथा घनाभ त्रिविमीय आकृतियाँ हैं। त्रिविमीय क्यों है? क्योंकि जो हमारा त्रिविमीय है, थ्री डी है, उसमें लंबाई होती है, चौड़ाई होती है, दो तो होते हैं और एक तीसरा भी हमारे पास क्या होता है, या तो ऊंचाई, गहराई या मोटाई होती है। घन तथा घनाभ त्रिविमीय आकृतियाँ होती हैं तथा इन आकृतियों की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई होती है। क्योंकि यहाँ पे तीन चीज़ें हो गई मेजर करने के लिए, इसको तीन थ्री डी बोल दिया। और आयतन घन सेंटीमीटर में लेते हैं, तो जो भी हम लेंगे घन में लेंगे। हम क्षेत्रफल निकालते थे उसकी पावर टू कर देते थे, पाँच यहाँ पे हम लिखते थे पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर, दो मीटर स्क्वायर। लेकिन जब हम वो इन आकृतियों की लंबाई चौड़ाई होती है आयतन निकालते हैं वो हमारा घन में होता है यानी क्यूब में होता है, तो हम लिखेंगे दो मीटर क्यूब, पाँच सेंटीमीटर क्यूब। ऐसा क्यों? देखो जब सिर्फ लंबाई थी और चौड़ाई थी तो लंबाई भी मीटर में था और चौड़ाई भी मीटर में थी, इन दोनों को गुना करेंगे एक मीटर दो मीटर गुना होके मीटर का वर्ग हो जाता था। लेकिन अब हमारे पास लंबाई है, चौड़ाई है और ऊंचाई भी है, तो लंबाई भी हमारी मीटर में होती है, चौड़ाई भी मीटर में होती है और ऊंचाई भी मीटर में। तो मीटर गुना मीटर गुना मीटर कितनी पावर बन गई यहाँ पे, तीन बन गई। तो ये किस में आ गया, घन में। तो आयतन किसमें लिखते हैं, घन सेंटीमीटर में, घन मीटर में, या जिसमें भी हम निकाल रहे हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्षेत्रफल और आयतन दिया हुआ है। हमारे पास यहाँ पे एक जो है वर्ग दिया हुआ है। वर्ग का हमें पता है कि सारी भुजाएं बराबर होती हैं, तो वर्ग की लंबाई दो है, चौड़ाई भी दो है, तो गुना करके चार सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया, यानी चार सेंटीमीटर वर्ग आ गया।
आयतन निकालना हमें घन का, घन क्या होता है? जिसकी तीनों के तीनों भुजाएं बराबर हों, तो ये सारी की सारी भुजाएं दो हो गई। और आयतन का फॉर्मूला होता है लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, तो दो गुना दो गुना दो आठ सेंटीमीटर घन। तो यहाँ पे आ गया घन सेंटीमीटर, आठ घन सेंटीमीटर यहाँ पे आ गया। मज़ेदार बात क्या है कि जो त्रिविमीय आकृतियाँ होती है थ्री डी, उनके जो फलक होते हैं, फेसेस होते हैं, वो टू डी होते हैं। देखो ये जो पूरा का पूरा है ये तो थ्री डी है, लेकिन इसका जो फलक है, फेस है, अगर हम सिर्फ एक फेस की बात करें तो देखो इसमें सिर्फ लंबाई है और ऊंचाई है। अगर हम नीचे वाले की बात करें तो इसमें लंबाई है और चौड़ाई है। तो एक फलक में या तो लंबाई ऊंचाई होगी या लंबाई चौड़ाई होगी, यानी कि सिर्फ दो ही मेजरमेंट के लिए यूज होंगे। तो जो फलक होते हैं वो हमारे टू डी या द्विविमीय होते हैं। तो अब चलो हम निकालते हैं। हमारे पास तरह तरह की भुजाएं जो है यहाँ पे दी हुई है घन की, और घन का आयतन निकाला गया है। घन का आयतन निकालने से पहले हम यहाँ पे एक चीज़ देख लेते हैं। हमारे पास किसी भी जो है नंबर को लिखने के लिए तो हम सिंपल लिख सकते हैं, या घातांकीय रूप में लिख सकते हैं, या विस्तारित रूप में लिख सकते हैं। विस्तारित यानी एक्सपेंडेड फॉर्म, एक्सपोनेंशियल फॉर्म और हमारी सिंपल फॉर्म। तो ये क्या होती है? देखो जो विस्तारित रूप होता है उसमें हम जो गुणनखंड होते हैं उनको जो गुना करके लिख देते हैं। जैसे कि आठ बराबर होता है दो गुना दो गुना दो, यानी गुना की फॉर्म में हमने यहाँ पे लिख दिया। घातांकीय रूप में क्या होता है कि हम पावर की फॉर्म में लिख देंगे। तो अभी दो कितने बार गुना हुआ है? तीन बार, दो की पावर तीन। तो जो पावर की फॉर्म में हम लिखते हैं उसको बोलते हैं घातांकीय रूप। और सिंपल जो होता है वो हमारा नंबर ही होता है। चलो अब हमारा देखते हैं ये टेबल क्या है। आओ अब हम दी गई भुजाओं की माप से घन आकृतियों का आयतन ज्ञात करेंगे तथा प्राप्त पूर्ण घन संख्या को भिन्न भिन्न रूपों में दर्शाएंगे। तो भिन्न भिन्न रूप क्या होंगे? हमारे सिंपल में हम दिखाएंगे, घातांकीय और विस्तारित रूप में, और जो जहाँ जहाँ ब्लैंक आया हुआ है उसको भी हम फिल करेंगे। उससे पहले हम एक और चीज़ पढ़ लेते हैं। जब एक संख्या को स्वयं से तीन बार गुना किया जाता है तो वो पूर्ण घन संख्या होती है। तो मान लिया कि हमारे पास तीन है, उसको हमने किया तीन बार गुना आपस में और हमें मिल गया सत्ताईस। तो जो सत्ताईस है वो पूर्ण घन संख्या है, क्योंकि इस नंबर को हम कैसे ला सकते हैं? किसी भी एक संख्या को तीन बार गुना करके हम सत्ताईस को ला सकते हैं। तीन को तीन बार गुना करके सत्ताईस आया। तो ऐसी संख्याएं एक, जब एक संख्या को स्वयं तीन बार गुना किया जाए तो जो हमें संख्या प्राप्त होती है वो होती है पूर्ण घन संख्या। तो सत्ताईस क्या है? पूर्ण घन संख्या। तो यहाँ पे पच्चीस है, तो पच्चीस को क्या कोई ऐसी संख्या है जिसको तीन बार गुना करें तो एक सौ पच्चीस आ जाए? तो पाँच गुना पाँच गुना पाँच किसके बराबर होता है? एक सौ पच्चीस। तो एक सौ पच्चीस जो है पाँच को तीन बार गुना करके प्राप्त किया जा सकता है, इसलिए ये क्या है? पूर्ण घन संख्या। तो चलिए अब टेबल करते हैं हमारा। तो घन की भुजा का माप यहाँ पे एक इकाई दे रखा है। इकाई की जगह आप सेंटीमीटर, मीटर जो है जब क्वेश्चन सर्च में करते हैं वहाँ पे वो आता है। यहाँ पे हम सिर्फ इकाई मान के चल रहे हैं, यहाँ पे मीटर, सेंटीमीटर, किलोमीटर, मिलीमीटर कुछ भी हो सकता है। तो घन का आयतन क्या होता है? लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई। तो लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, एक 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 सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो एक आ जाएगा। घन इकाई हमें बताया था, इकाई यहाँ पे सेंटीमीटर, मीटर जो भी आएगा क्वेश्चन में हम लिख देंगे। तो ये फॉर्मूले से हमने लिख दिया घन का आयतन, सीधा सीधा सिंपल भाषा में लिख दिया एक घन इकाई।
हमारी घन संख्या है एक, उसका घातांकीय रूप एक की पावर तीन, विस्तारित रूप हम एक गुना एक गुना एक लिख सकते हैं। आगे हमारे पास दो इकाई, तो घन का आयतन होगा दो गुना दो गुना दो, यानी कि मल्टीप्लाई करेंगे दो दूनी चार दूनी आठ, आठ घन इकाई। यहाँ पे हमने सिंपल लिख दिया। एक हमारे पास संख्या है आठ, तो आठ को हम क्या लिख सकते हैं, दो गुना दो गुना दो लिख सकते हैं। तो घातांकीय रूप क्या होगा, दो कितनी बार आया, तीन बार, तो दो की पावर तीन, और विस्तारित रूप हमारा जो गुना वाला रूप होता है एज जो ऐसे कैसे लिख देंगे, तो दो गुना दो गुना दो। अगला है हमारे पास तीन इकाई, तो घन का आयतन लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, यानी तीन गुना तीन गुना तीन, क्योंकि घन में सारी भुजाएं बराबर होती हैं। इक्वल टू तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, तो ट्वेंटी सेवन आ गया। ट्वेंटी सेवन घन इकाई हमारा क्या आ गया, आयतन। अब यहाँ पे क्या घातांकीय रूप दिया हुआ किसी एक का, तीन की क्यूब, और विस्तारित रूप गया तीन गुना तीन गुना तीन, तो यहाँ क्या आएगा, तो देखो तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, तो यहाँ आएगा सत्ताईस। चौथा हमारा चार इकाई दिया हुआ है, तो घन क्या हो जाएगा, चार गुना चार गुना चार, चार चौके सोलह, सोलह चौके चौंसठ, चौंसठ घन इकाई हमारा आयतन हो गया, यहाँ चौंसठ है। घातांकीय रूप चार की क्यूब, यानी चार को तीन बार गुना करने पे चौंसठ आता है, और विस्तारित रूप में हम गुना वाला रूप लिख देंगे, चार गुना चार गुना चार। अब नेक्स्ट लिखते हैं पाँच, पाँच इकाई दी हुई है, पाँच को तीन बार गुना करके हमारा घन का आयतन आ गया एक सौ पच्चीस घन इकाई, तो हमारा आयतन कितना आया, एक सौ पच्चीस घन इकाई। यहाँ पे एक सौ पच्चीस है, पाँच को तीन बार गुना करके मिला तो पाँच की पावर तीन, ये हमारा घातांकीय रूप हो गया, ये हमारा विस्तारित रूप लिखा हुआ है। उसके बाद छः इकाई, छः इकाई को हम आपस में गुना करेंगे, छः गुना छः गुना छः, तो कितना आएगा, चिकू चिकू छत्तीस, छत्तीस चिका दो सौ सोलह, दो सौ सोलह घन इकाई, दो सौ सोलह घन इकाई हमारा घन का आयतन आ गया। जब भुजा कितनी है, छः इकाई, तो दो सौ सोलह को हम अगर पावर के रूप में लिखें तो कैसे आएगा, छः को कितने बार गुना किया, तीन बार, तो छः की पावर तीन। अब नेक्स्ट देखते हैं हमारा सात इकाई, सात को तीन बार गुना किया तो क्या आ गया, सात सात उनचास, उनचास सत्ता तीन सौ तरतालीस घन इकाई, तो ये हमारा आयतन आ गया। तीन सौ तरतालीस को हम क्या लिख सकते हैं, घातांकीय रूप में सात की पावर तीन और विस्तारित रूप में सात गुना सात गुना सात। आठ इकाई जो है हमारी भुजा जो है घन की आठ है, तो उसका आयतन क्या होगा, आठ गुना आठ गुना आठ, मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, एट आठ गुना आठ चौंसठ, चौंसठ गुना आठ पाँच सौ बारह घन इकाई। ठीक है, ये रहा हमारा पाँच सौ बारह घन इकाई, ये पाँच सौ बारह के जो है घातांकीय रूप और ये हमारा विस्तारित रूप। अब नौ इकाई, तो नौ हमारा जो है भुजा है, नौ इकाई घन की, तो हमारा आयतन क्या होगा, नौ गुना नौ गुना गुन गुना नौ, नौ यानी लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, तो नौ गुना नौ हमारा हो जाएगा इक्यासी, इक्यासी गुना नौ सात सौ उनतीस घन इकाई।
ठीक है, तो ये किसकी, यहाँ पे क्या आएगा, ये पूर्ण, पूर्ण घन संख्या कौन सी है, नौ की क्यूब कितना होता है, नौ गुना नौ गुना नौ हमारा होता है सात सौ उनतीस। आगे है दस की इकाई, दस इकाई हमारा जो है भुजा है हमारे घन की, तो आयतन क्या होगा, दस गुना दस गुना दस, ये हो जाएगा हज़ार घन इकाई। तो हज़ार घन इकाई हमारा आयतन हो गया, ये हज़ार, ये घातांकीय रूप और ये विस्तारित रूप। अब हम करते हैं हमारा क्वेश्चन सोल्व। तो नीचे दी गई संख्याओं के घन जो है हमें ज्ञात करनी है। तो ग्यारह का घन ज्ञात करना है तो हम क्या करेंगे, ग्यारह गुना ग्यारह गुना ग्यारह यहाँ पे हम लिखेंगे। तो ग्यारह गुना ग्यारह हमारा होता है एक सौ इक्कीस और उसको फिर ग्यारह से गुना करेंगे तो हमारा आंसर यहाँ पे, तो ग्यारह ग्यारह गुना ग्यारह गुना ग्यारह को तीन बार गुना करने पे हमारा आंसर आ जाएगा एक हज़ार तीन सौ इकतीस। उसके बाद आता है बारह का क्यूब, बारह का घन, बारह का घन निकालने के लिए क्या करेंगे, बारह गुना बारह गुना बारह, और जब बारह को हम तीन बार गुना करते हैं तो हमारे पास बारह गुना बारह होता है एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस को बारह से गुना करेंगे तो हमारा आ जाएगा एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस। उसके बाद है तेरह का घन, तो तेरह को तीन बार गुना करना है, तेरह गुना तेरह गुना तेरह, तो तेरह गुना तेरह होता है एक सौ उनहत्तर, और उसको फिर से तेरह से गुना करेंगे तो दो हज़ार एक सौ सतानवे। उसके बाद आता है चौदह का घन, तो चौदह को तीन बार गुना करेंगे, चौदह गुना चौदह एक सौ छियानवे, और फिर से चौदह से करेंगे तो ये आ जाएगा दो हज़ार सात सौ चवालीस। पंद्रह का निकालते हैं तो पंद्रह गुना पंद्रह कितना हो गया दो सौ पच्चीस, एक बार और गुना करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा तीन हज़ार तीन सौ पिचहत्तर। सोलह का निकालते हैं, सोलह को तीन बार करेंगे, सोलह गुना सोलह हमारा होता है दो सौ छप्पन, और फिर से सोलह से हम करेंगे तो ये हो जाएगा चार हज़ार छियानवे। उसके बाद आता है सत्रह, सत्रह गुना सत्रह हमारा हो गया दो सौ नवासी, और एक बार फिर से हम करेंगे तो हमारा हो जाएगा चार हज़ार नौ सौ तेरह। फिर आता है अठारह, अठारह को तीन बार गुना करना है, अठारह गुना अठारह तीन सौ चौबीस गुना अठारह, तो ये हो जाएगा हमारा पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस। तो ये हमारा इसका आंसर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नीचे दिए गए खाली स्थान में घन की आकृति बनानी है, तो चलो एक बढ़िया सा हमारा घन यहाँ पे जो है ड्रॉ कर देते हैं। घन होता है जिसमें जो है तीनों साइड तीनों भुजाएं बराबर हों, तो हम यहाँ पे कर देंगे एक घन को ड्रॉ। तो ये हमारा एक घन यहाँ पे जो है हमने ड्रॉ कर दिया। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर हाँ तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you for watching the video.